नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। आज आपके साथ हम बात करने जा रहे हैं यूक्रेन युद्ध की, जिसे चलते हुए सुलगते हुए चार सौ बासठ दिन हो गए हैं, 462 डेज। और इस बीच जिस तरह से तस्वीर बदली है, जिस तरह से द्रोण वर्षा दोनों देश एक दूसरे के ऊपर कर रहे हैं, रूस कभी कीव पर और यूक्रेन कभी moscow पर, जिस तरह से द्रोण वर्षा है, इसने युद्ध की परिभाषा को बड़े पैमाने पर बदला है। और एक अहम डेवलपमेंट, Bakhmut पे रूस का कब्जा, इन तमाम चीजों पर हम चर्चा करेंगे Prabir Purkayastha के साथ। प्रबीर, आज आपके साथ हम बात करने जा रहे हैं यूक्रेन युद्ध की। यूक्रेन युद्ध जो आ, हम लगातार बोलते रहे हैं कि यूक्रेन की धरती पर रूस और NATO देशों के बीच में है। दर्शक देख सकते हैं नक्शे में कि युद्ध चल रहा है। 462 डेज, चार सौ बासठ दिन हो चुके हैं इस युद्ध के, और यह युद्ध अब द्रोण और द्रोण और द्रोण के साथ खेला जा रहा है। यह है युद्ध भूमि जो चल रहा है। ये बताइए कि जो द्रोण का पूरा इस्तेमाल है, रूस पर हमला हुआ, यूक्रेन ने हमला किया, यूक्रेन पर रूस हमला कर रहा है, ये द्रोण का जो पूरा इस्तेमाल है और इतने बड़े पैमाने पर इस्तेमाल है, क्या कहानी है ये? क्या नया एक वॉर वेपन पूरी दुनिया में हो गया है?
देखिए, वॉर वेपन तो दुनिया में काफ़ी दिनों से ड्रोन बन चुका है कि इसके इस्तेमाल अगर देखें तो सबसे जो पहला शुरुआत की थी ईरान ने, उन्होंने देखा था कि उनकी इसराइल और अमेरिका के साथ वो रॉकेट्स, हवाई जहाज, युद्ध जहाज से वो मुकाबला नहीं कर सकते हैं, पर अगर ये ड्रोन्स बहुत छोटे हैं, इसको अगर इस्तेमाल करें तो खर्चा कम है और टेक्नोलॉजी आसान है। टेक्नोलॉजी आसान क्यों है कि ड्रोन का उड़ाने के लिए आपकी जो अवश्य आवश्यक चीज़ें हैं, एक तो है जिसको कहते हैं जीपीएस गाइडेंस, कहाँ जा रहा है, तो जीपीएस गाइडेंस होनी चाहिए।
जी हम्म।
दूसरी बात, उसकी क्या स्टेबिलिटी है उड़ने के लिए जो चाहिए,
और बहुत बहुत नीचे तक उड़ सक नीचे से उड़ सकता है वो।
नीचे से उड़ सकता है, पर सवाल यह है कि, कि दिशा बदलना है, नीचे जाना है, ऊपर जाना है, उसके लिए मैनूवरिंग होनी चाहिए। तो उसकी उसके लिए जो चिप इस्तेमाल होती है वो चिप्स हमारे जो सेल फोन है उसमें रहता है।
जी
तो सेल फोन की जो कह, कहेंगे कि जो बुनियादी टेक्नोलॉजी है वही चीज़ ड्रोन में भी इस्तेमाल होता है और आजकल ये बहुत सस्ता है, हर जगह हर देश को मिलता है।
जी।
तो इसीलिए ड्रोन टेक्नोलॉजी का जो डेवलपमेंट हुआ है, इसीलिए सस्ते में इसको इस्तेमाल करना, उसकी इंजन जो है उसको हॉबीइस्ट्स इस्तेमाल करते थे पहले।
हम्म। जी। हम्म।
अब बड़े पैमाने पे आप देखते हैं कि कैमरा के इस्तेमाल होता है, आप एग्रीकल्चर में इसकी इस्तेमाल होता है, मैपिंग के इसमें इस्तेमाल होता है, तो बड़े पैमाने पे ड्रोन्स की और अलग इस्तेमाल भी है और अभी भी खिलौने के रूप में इसका एक बहुत बड़ा इसका इस्तेमाल है।
कैमरा में इस्तेमाल होता है हर जगह। जी। लेकिन जिस तरह से यूक्रेन का ड्रोन आया रूस में आठ नौ उसको बोला उन्होंने टेररिस्ट अटैक है। यूक्रेन भी लगातार कहता रहा है कोई मानता नहीं है कि भेज रहा है लेकिन हमले हो रहे हैं।
आपका जो पहला सवाल था कि ड्रोन ने युद्ध क्या बदला है, ये सही है, ड्रोन इस युद्ध को बदला है, सिर्फ यूक्रेन रूस के बीच में नहीं, ये बदला है जब यमन ने सऊदी अरेबिया अरेबिया की रिएक्ट आपका जो रिफाइनरीज है उस पर आक्रमण किया था, वो भी ड्रोन्स के ज़रिए किया था।
वहाँ पर। हम्म।
तो इन इनका जो कहना है कि ये सस्ता क्रूइज मिसाइल के तौर पे काम करता है, उस पर आपका प्रोपेलर्स है, इतना तेज़ी से भागता नहीं है, सही है, पर बड़े नीचे से जाके कहीं आके मार सकते हैं।
रडार से बाहर आ जाता है। आप आप पहचान नहीं पाते आप उसको चिन्हित नहीं कर पाते।
तो छोटा है तो वो भी चिन्हित करने में दिक्कत पड़ती है।
जी।
तो ये एक जो नया दौर शुरू हुआ इसमें यह है कि बड़े देशों के मुकाबला करने के लिए छोटे देशों के पास भी हथियार है। तो अगर आप देखें तो moscow पे जो तस्वीरें हैं कि moscow पे ड्रोन अटैक्स हुए हैं, दस हुए हैं ड्रोन्स, बीस हुए हैं, इसमें मैं नहीं जा रहा हूँ, पर ड्रोन moscow में अटैक होने का मतलब ये तो यूक्रेन से आया है, ये तो इसके इर्द गिर्द कहीं से उसने उनसे संचालित किया।
जी। जी। हम्म। या। उन्होंने संचालित किया है। उसी तरह से उनका कहना है कि भाई कीव में भी लगातार आ, हो रहे हैं ड्रोन हमले हो रहे हैं।
ड्रोन हमले तो यूक्रेन पे जारी है और रशिया काफ़ी ड्रोन्स के इस्तेमाल कर रहा है कीव को इंफ्रास्ट्रक्चर को अटैक करने के लिए, और ख़ास तौर से इनकी जो एंड मिसाइल्स दी गई है इनको, जो उनकी हवाई जहाज़ों के ख़िलाफ़, रॉकेट्स के ख़िलाफ़, उसको गिराने के लिए जो पेट्रियट बैटरी सबसे बड़ा जो है जो आया है, तो उसको विध्वस्त करने के लिए आसान तरीका क्या है कि बहुत सारी चीज़ें भेजो।
जी। पेट्रियट बैटरीज जी।
अब किसको गिराएंगे? अब जितने गिराएंगे उतना ही आपका खर्चा होगा।
जी।
तो ये मिसाइल्स कितने आप भेज पाएंगे यूक्रेन में, ये अगर बहुत बड़ा ड्रोन शक्ति इस्तेमाल होता है तो आधा मिसाइल से ज़्यादा उसी में ख़त्म हो जाएगा।
जी।
एक्चुअल जो मिसाइल्स इस्तेमाल करना है आपको जो बड़े अटैक्स के लिए, वो आपके पास तब रहेगा नहीं। और इस वक्त दोनों तरफ जो ड्रोन्स की खर्चा हो रही है, रूस ने हो सकता है ईरान से टेक्नोलॉजी कुछ लिया हो, पर रूस ने उसका भी उत्पादन शुरू किया, बड़े पैमाने का उसका इस्तेमाल कर रहे हैं।
ड्रोन का।
एक रूसी करके इंस्टीट्यूट है, वो रशियन नहीं है, वो एक्चुअली सर्विस इंस्टीट्यूट्स जो है रॉयल सोसाइटी की ब्रिटानिया की, उसकी है।
हम्म।
उनका कहना है, उसकी एक रपट आई है, उसका कहना है कि यूक्रेन दस हज़ार ड्रोन पर मंथ इस्तेमाल कर रहा है रूस के खिलाफ।
हर महीने दस हजार।
दस हज़ार, हर महीने दस हज़ार दस हज़ार। तो सवाल है कि इसका उत्पादन कैसे हो रहा है, कहाँ से हो रहा है, उसके बारे में जिक्र नहीं है। तो ये बार बार कहते हैं कि रूस जो है ईरान से ले रहा है, <laughs> जो ईरान कह रहा है नहीं, उसके बारे में पता नहीं है।
हम्म। लेकिन यूक्रेन कहाँ से ले रहा है वो पता नहीं अभी।
पर लगता है कि इसके पीछे यूरोपीय शक्ति है, शक्तियां हैं, अमेरिका है, यूक्रेन का खुद का उत्पादन करने की कैपेसिटी है बहुत सारी चीज़ों की, एक बड़ा इंडस्ट्रियल पावर इस जंग के पहले तो था ही। तो ये सब देखते हुए ये ड्रोन की लड़ाई जो है उसमें इस वक्त रूस की पलड़ा भारी है, इसीलिए कि उसका कैपेसिटी उत्पादन करना, मार करना और यूक्रेन का जो डिफेंसिव चीज़ें हैं उसको विध्वस्त करने में लगता है रूस काफ़ी सफल हो चुका है।
जी। खासतौर से पैट्रियट मिसाइल्स और बैटरीज के बारे में।
बैटरीज में इनका तीन बैटरी भेजा था और ये कहते कि एक बैटरी तो पहले ही उन्होंने ख़त्म कर दिया था।
जी, भेजा था,
कहना है कि दूसरा बैटरी कीव में जो था वो भी उस पर भी वार हुआ है और इसीलिए उस पर भी काफ़ी उसका ये तो ख़त्म हो गया है या तो काफ़ी नाकाम है, नुकसान हुआ है।
वो काफ़ी नुकसान हुआ है। जी।
और ये भी कह रहे हैं कि जो पेट्रियट मिसाइल जिसका आशा कीव के था कि उसके ज़रिए कीव को प्रोटेक्ट कर पाएंगे, सुरक्षित कर ले, वो नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस तरह इतने सारे ड्रोन्स भेजेंगे तो पेट्रियट मिसाइल क्या करेगा।
पूरा सुरक्षित कर लेंगे वो।
तो पेट्रियट मिसाइल तो बड़े बड़े मिसाइल हैं, महंगे हैं, तो वो कहते हैं कि जितना इन्होंने खर्चा ऑलरेडी कर चुका है पेट्रियट मिसाइल्स यूक्रेन ने, तो वो अमेरिका का एक साल का उत्पादन का 40 प्रतिशत है, एक महीने में ख़त्म हो गया है।
हम्म।
तो इसका मतलब है कि बड़े पैमाने पे पेट्रियट मिसाइल बना के देना भी अमेरिका का बस में नहीं है।
जी।
तो ये लड़ाई इस वक्त जो ड्रोन्स की लड़ाई आप कह रहे हैं, इसका अहमियत यही है कि जो पुराने हमारा ढांचा हुआ करता था लड़ाई की, हवाई जहाज, मिसाइल्स वगैरह, टैंक्स, हाँ,
टैंक्स, क्योंकि हम टैंक्स पे भी बहुत चर्चा कर चुके थे, लेकिन अभी युद्ध का पैटर्न दूसरे ढंग का होता है।
दूसरे ढंग का हो चुका है। और इसके जो तस्वीर है, क्योंकि हम मिलिट्री एक्सपर्ट्स नहीं है, उस पर नहीं जा रहे हैं, पर हम जो देख रहे हैं बड़े पैमाने पे लड़ाई, बहुत सारे हवाई जहाज भेजना, बहुत सारा टैंक भेजना, उस तरह की लड़ाई इस वक्त नहीं है।
जी।
और इस पर ड्रोन्स की ख़ास तौर से पिछले दो तीन साल में ड्रोन्स की बहुत बड़ी भूमिका रही है और इस भूमिका को देखते हुए लगता है कि ये बढ़ेगा, घटेगा नहीं।
जी। प्रबीर, एक जो अहम डेवलपमेंट है जो हमने कोशिश भी की है इस नक्शे में दिखाने की, ये जो इलाका है ये वो इलाका है जो रूस ने अपने कब्जे में किया है। इसमें Bakhmut बहुत अहम है जिस पे हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं।
और ख़ासतौर से ये जो वीडियो है, इस वीडियो के ज़रिए कम से कम रूस ने जो कब्जा किया है उसको दुनिया के सामने एक वीडियो एविडेंस के तौर पे पेश किया है कि यहाँ पर अब रूस का कब्जा है। और जिस तरह की तस्वीरें भी हैं, जो तस्वीरें वहाँ से आई हैं, युद्ध में बहुत कम तस्वीरें ऐसी होती हैं जिनका हम इस्तेमाल कर पाते हैं। ये Bakhmut शहर में पिछले दो हफ्ते में जो डेवलपमेंट हुआ है उसको उसकी स्थिति बयां करती है, पूरी तरह से ध्वस्त है। दर्शकों को बताइए कि Bakhmut है कहाँ और इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इस पे रूस का जो कब्जा हुआ, क्योंकि दस महीने की लड़ाई है,
आपने सही कहा कि यहाँ पर दस महीने की लड़ाई हुई Bakhmut में, तो एक तरफ तो कहा गया था कि इसकी इतनी अहमियत नहीं है, पर ukraine लगातार सेनाएं भेजती रही और लोग जो कह रहे थे काउंटर ऑफेंसिव करेगा ukraine और कहीं Bakhmut को डिफेंड करने की ज़रूरत नहीं है, तो उसके उस ukraine ने इसको नहीं माना। इस पर लड़ाई इसीलिए दस महीना हुई और दोनों तरफ से काफ़ी हताहत हुए हैं हुए हैं।
बहुत बड़े पैमाने पे हताहत हैं। हम उसका नंबर नहीं दे रहे हैं क्योंकि उस पर हम दावा नहीं कर सकते कि किसका दावा सही है, लेकिन बड़ी संख्या में हताहत हैं।
आ, हाँ, दोनों तरफ से लोग मरे हैं, इस पर कोई दो राय नहीं है। और अगर एक का बयान सुने दूसरे का बयान सुने तो अलग अलग फिगर्स आते हैं आप जो कह रहे हैं।
जी।
पर इसकी अहमियत क्या है जो आप पूछ रही थी, तो इस पर यह है कि ये दो शहर अगर कब्जा रूस करता है तो इसके बाद खार्किव का खार्किव के रास्ता खुल जाते हैं।
जी।
तो एक तो ये इसकी अहमियत है। खार्किव के बहुत पहले रूस आ चुका था, आपको याद होगा, उसके बाद पीछे गए हैं, तो वो बाद में हम चर्चा करेंगे।
जी। और इधर ही डॉनबास वाला इलाका भी है।
इधर ये जो डोनेट्स्क शहर है, ये एक बहुत बड़ा शहर है, डॉनबास रीजन में सबसे बड़ा शहर है, रूस के पास है।
जी, जो रूस के पास है।
वो इन इलाके में उनकी जो कहें उन डॉनबास इलाके के जो लोग थे उन्होंने पहले विद्रोह करके इसको अपने कब्जे में कर लिया था। 2014 से ये ukraine का कंट्रोल में नहीं है, पर रूस वहाँ नहीं है।
हाँ, मिन्स्क एकॉर्ड जो 2014 का था।
रूसी समर्थन है, हाँ, रूस समर्थन रहा, पर रूस उसको कंट्रोल नहीं करता था। पर डोनेट्स्क शहर पर लगातार बमबारी होती है इन जगहों से, तो इसीलिए इस इलाके को क्लियर करना डॉन डोनेट्स्क शहर की प्रोटेक्शन के लिए भी रूस की ज़रूरत है। तो एक तो ये बात है। मैं दूसरी बात पे आना चाहता हूँ कि और क्या चीज़ें इस वक्त हो सकता है Bakhmut के बाद। दस महीना का लड़ाई है, ख़त्म हो गया, इधर क्या होगा देखते हैं हम।
जी।
पर जो काउंटर ऑफेंसिव की बात की जा रही है,
हम्म, हमने भी अपने कार्यक्रम में चर्चा की कि ukraine बड़े पैमाने पे काउंटर ऑफेंसिव करेगा।
काउंटर ऑफेंसिव, उसके लिए उसको हथियार है, उसके लिए उसको हथियार NATO की तरफ से, अमेरिका की तरफ से मिला है। उसमें बहुत सारे नए हथियार मिले हैं, नए टैंक्स मिले हैं, एब्राहम टैंक्स मिले हैं, लेपर्ड टैंक्स मिले हैं। तो ये क्या करेगा, ये सवाल है।
जी।
तो हम बहुत पहले भी जो चर्चा करते आए हैं कि ये नया ऑफेंसिव की जो संभावना है इन जगहों से इन जगहों से आने की संभावना है।
मतलब यूक्रेन वापस लेने की कोशिश करेगा इधर से।
और ख़ास तौर से क्रीमिया की जो कनेक्शन है आपका रूस के साथ, इसको अगर कट कर सकता है कहीं भी तो क्रीमिया अलग हो जाएगा।
जी।
अगर अलग हो जाएगा,
और वो चर्च पे हम, ब्रिज पे हमला भी बहुत तगड़ा रहा है।
देखिए कर्च ब्रिज से आप रसद ला सकते हैं, पर बहुत सारे चीज़ से वहाँ से नहीं आ सकता है, तो क्रीमिया को जहाज से सप्लाई करना पड़ता। तो ये अभी इसका अहमियत है कि यहाँ पर अगर वो काट देते हैं तो क्राबी क्रीमिया काफ़ी आइसोलेट हो जाएगा।
ज़मीन से संबंध उनका
दूसरी बात ये भी है कि यहाँ ज़परिजिया की जो न्यूक्लियर प्लांट है, मेरे ख्याल से यहाँ कहीं है, तो उस प्लांट पे अगर कोई विस्फोट कर दे तो एक रेडियो एक्टिव दायरा इसका काफ़ी फैल जाएगा। अगर वो होता है तो एक दुनिया के सामने एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट संकट आ जाएगा और उसका फैलाव जो है यूक्रेन, मॉस्को, रशिया दोनों तरफ होगा।
संकट आ जाएगा। जी। सब जगह। जी।
तो इसीलिए ये एक खतरनाक स्थिति वहाँ पैदा हो सकती है, क्योंकि वहाँ न्यूक्लियर प्लांट पे काफ़ी कई बार लड़ाई हो चुकी है, लड़ाई हो चुकी है।
शेलिंग भी हाँ काफ़ी हो चुका है।
इसीलिए ये भी एक स्ट्रेटेजिक इशू है उस इलाके में हो सकता है। पर यूक्रेन क्या करेगा, कब करेगा, अलग बात है।
जी। अब हम चलते हैं कि पिछले चार सौ बासठ दिन में 462 दिनों में क्या तस्वीर बदली इस इलाके की, क्योंकि युद्ध चल रहा है। दर्शक देख सकते हैं कि पहला हमारा जो मैप है वह फरवरी का है, दूसरा मार्च का है, तीसरा अक्टूबर और अंतिम जो हमने नक्शा इस्तेमाल किया है वो मई 2023 का है। सो 22 से लेकर 23 तक के सफर में जो बहुत अहम चीज है वह यह इलाका है जिसका आपने जिक्र किया, डॉनबास, और ये जो हमने दिखाया यूक्रेन में है, लेकिन यहाँ पर विद्रोह हुआ था, यहाँ पर रूसी भाषा भाषी लोग रहते हैं। ये बताइए कि ये जो तस्वीर है और ख़ास तौर से अभी की, इसमें जो परिवर्तन है वो कितना स्थायी रहने वाला है?
तो आप भविष्यवाणी की बात कर रहे हैं, इसको तो कोई बता ही नहीं सकता, पर इस मोटा मोटे तरीके से अगर इसको देखें तो ये रशिया की स्ट्रेटजी क्या रही है, उसका जो कहता है कि एसएमओ मिलिट्री ऑपरेशंस करेंगे, जो इस मिलिट्री ऑपरेशंस की दायरा क्या था कि डॉनबास रीजन को मुक्त करना और क्राइमिया का प्रोटेक्शन करना, क्योंकि उसके लिए अहमियत रखती है। और इस इलाके में रूसी भाषा ज़्यादातर से बोली जाती है, हालांकि यूक्रेन, पूरे यूक्रेन में रूसी भाषा भाषा ही प्रमुख भाषा था। इसके साथ साथ यहाँ पर रूसी नस्ल के लोग भी रहते हैं, जिसको अपने आप को रशियन आइडेंटिफाई करते हैं। तो इसीलिए इस इलाके का एक अहमियत है। और ये सिर्फ यहाँ तक नहीं, ओडेसा तक, काफ़ी आगे तक, ओडेसा तक इसकी एक अहमियत रूस के लिए है।
पर लगता है कि रूस इस वक्त उसका जो मेन जो फोकस रहा है इन इलाकों का रहा है, तो वो लक्ष्य, मिलिट्री लक्ष्य हासिल कर चुका है एक हिसाब से।
जी।
पर उसके साथ साथ ये भी देखना है कि ये लड़ाई आगे चलेगा, डीप फ्रीज में चला जाएगा, सीज फायर हो जाएगा या एक पक्ष हार जाएगा, इसका अभी भी कोई निष्कर्ष में जाना संभव नहीं।
जी। अगर सिर्फ नक्शे को देखें तो मार्च 2022 और मई 2023 में, मई 2023 में ये दिखाई दे रहा है कि ये जो नीचे वाला इलाका है डॉनबास और उसके आसपास का, यहाँ तकरीबन रूस ने अपना कब्जा जमाया हुआ है।
इसमें कोई दो राय नहीं कि जो मुख्य इसका लक्ष्य था रूस, उसको अभी तक उसको मिल चुका है, और कितना मिलना है नहीं मिलना है ये रूस और यूक्रेन को डिसाइड करना है, रूस को डिसाइड करना है।
जी।
पर अभी रूस को अगर कहा जाए, मुझे लगता है कि यहाँ पर शांति की बातचीत शुरू करे, नेगोशिएशंस की बात करे, रूस मानने के लिए तैयार है। क्योंकि आपको याद होगा पहला जब रूस ने अटैक किया था, शुरू किया था military operations, special military operations, तब उसने कहा था कि हम बैठ के संधि करते हैं, और zelensky मान गया था, यूक्रेन मान गया था, बातचीत शुरू हुई थी।
जी।
बोरिस जॉनसन जाने के बाद बातचीत खत्म हो गई।
जी। प्रबीर, आप शांति की बात याद दिला रहे हैं, लेकिन अभी जब हम 2023 में हैं, बहुत खतरनाक एक डेवलपमेंट है जिसे लेके हम सब चिंतित हैं। 12 जून से इस इलाके में NATO की सबसे बड़ी जो इस इलाके में जो Military Exercise है वो होने जा रही है। तो शांति कहाँ, यहाँ तो युद्ध की तैयारी, और रूस तो आशंकित हो ही जाएगा क्योंकि बगल ही में हो रही है।
उसके साथ साथ ये भी देखना पड़ेगा कि बेलगोरॉड इलाके में रूस की, वहाँ पर यूक्रेन सिर्फ आया नहीं था, जिनको भेजा था वो रूसी नस्ल कहते हैं, पर रहते यूक्रेन में, और अमेरिकी अस्त्रों को इस्तेमाल किया था, जिसकी तस्वीर सबके पास है। तो इसको देखते हुए इतना बड़ा एक मिलिट्री, कहते हैं कि सबसे बड़ा मिलिट्री क्या कहते हैं एक्सरसाइज जून में होने जा रहा है, 12 जून से लेकर मेरे ख्याल से 20 जून 22 जून तक।
यूरोप में
तो ये जो इतने बड़े पैमाने पे जो Military Exercise है उसका खतरा क्या है? Military Exercise हमेशा इस नज़र से देखा जाता है कि आप मोबिलाइज कर रहे हैं, अगर मोबिलाइज करते हो तो वो अटैक में भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इसीलिए Military Exercise को कोई इस नज़र से नहीं देखता कि ये सिर्फ एक एक्सरसाइज है,
हम्म। सिर्फ सैनिक आए हैं और युद्धाभ्यास कर रहे हैं, ऐसा नहीं है।
ऐसे प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो ये जो शंका होती है सिर्फ रूस, अमेरिका, NATO के बीच में नहीं है, ये तो हिंदुस्तान, इंडिया, पाकिस्तान के बीच में भी जब इस तरह के मिलिट्री एक्सरसाइजेस होती है, इस तरह का आशंका रहती है।
जी। और NATO देश नहीं,
यहाँ पर क्योंकि इतने बड़े पैमाने पे होगा और ख़ास तौर से Germany को केंद्र करके होगा। आप देख सकते हैं जो लाल है यहाँ पर, इन जगहों पे
जी, अमेरिका की मिलिट्री बेसेस हैं,
मिलिट्री बेसिस है और इन जगहों को लेके मिलिट्री एक्सरसाइजेस होंगे। तो इन मिलिट्री जो इतने बड़े पैमाने पे मिलिट्री एक्सरसाइज होंगे तो उसका संभावना रूस के लिए ये है कि कोई भी गलती कोई करे तो इससे एक जंग शुरू हो सकता है।
हम्म। हम्म।
ज़रूरी नहीं है कि जंग दोनों देश चाहते हैं, दोनों पक्ष चाहते हैं, पर गलती से ये चीज़ें हो सकती है। इसीलिए हेयर ट्रिगर अलर्ट पे दोनों चले जाएंगे। और भूलना नहीं चाहिए, NATO के पास नाभिकीय अस्त्र है, रूस के पास भी है।
रूस के पास भी है जी।
तो दुनिया का ये खात्मा होने का ये संभावना इन इस वक्त हो सकती है, बनी हुई है।
ये ये डर, ये आशंका बनी हुई है, जी।
और इसीलिए क्या इतने बड़े पैमाने पर इस तरह का एक्सरसाइज NATO को करना चाहिए था नहीं, ये सवाल है। बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या ज़रूरत था कि आपका सबसे बड़ा
जो Military exercise है वो आप Germany में कर रहे हैं, हम्म,
your Germany में करे इस वक्त। तो इसीलिए ये सवाल ज़रूर है। और दुनिया के सामने सबसे बड़ा सवाल तो ये है, जंग कब कैसे बंद होगा, ताकि शांति के रास्ते पे सभी देश आ सकते हैं।
खत्म होगी। जी
और जो मुख्य सवाल दुनिया के सामने है, गरीबी, भूखमरी, क्लाइमेट चेंज वगैरह वगैरह, उस पर हम ध्यान फिर से ला सकते हैं।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात जो अब साफ हो गई है, चार सौ बासठ दिन इस बात की गवाही दे रहे हैं कि दरअसल ukraine की धरती पे जो युद्ध चल रहा है, इससे फायदा NATO को बहुत बड़े पैमाने पर है। वह नहीं चाहता कि शांति हो और शायद यही वजह है कि 12 जून से Germany में यह Military Exercise हो रही है, जिससे हम सब आशंकित हैं। आशंका बहुत जायज है, क्योंकि कोई नहीं चाहता कि यह दुनिया नाभिकीय युद्ध से समाप्त हो। ऐसे में बहुत जरूरी है आपका हमारे साथ खड़ा होना, देखना न्यूज़ क्लिक, पड़ताल दुनिया भर की और नक्शों के जरिए जानना विश्व की कूटनीति को, ताकि पैनी नजर बनी रहे और देखते रहें कि दुनिया के हुक्मरान किस दिशा में ले जा रहे हैं आपको और हमको। शुक्रिया।